आज मैं आप सबको एक कहानी सुनाता हूँ यह कहानी है एक छोटे से गाउं की भोलापन बसता है यहां की गलियों में यहां के घरों में और यहां रहने वाले हर दिल में खुच सच्चे है तो इनके लिए पूरी दुनिया सच्ची है दुनिया में रहने वाला हर इनसान सच्चा है और इनकी सच्ची और छोट इसी दु राधेशाम जब भी आता है साथ लाता है स्रिंगार का सामान और जगाता है उम्मीदों के अर्मान बड़ी अच्छी लगती है लोगों को राधेशाम की आवाज और आवाज सुनते ही सभी घर से बाहर चलियाती है सब की सब श्रिंगार का एक-एक सामान बड़े चाव से देखती है लेकिन राधेशाम उससे भी ज्यादा उत्साह से एक-एक सामान दिखाता है और उनके बारे में बताता है का हुआ लतादी का ढूंड रही है अरे राधेशाम भया तुम तो कह रहे थे कि एक ऐसी क्रीम आने वाली है जिसे हाफते भर में जाईयां दूर हो जाएगी अरे लाए हो ना जल्दी दिखा दो ना का लतादी आज तक कभी ऐसा हुआ है कि आप लोग कुछ मंगाई हो और राधेशाम भ लाया नहों है एक ठिरही आपके छाहीयों वाली क्रीम आपको तो पता ही होगा ने कई बहुआ उसका टीवे पर पिलगा वी देखा ओगा थैंदेकि अकचा थियंक प्रॉल और काजल को और आप ये बताएए मेरा फिल्मी सितार वाला शैंपू लाए है ना देखिये ना मेरे बाल कितने रूखे सुखे से बेजान हो गया है इसे तो बिल्कुल भी मत लेना भाई वाह क्या रिष्टा है खूबसूरती और खूबसूरती बताने वाले का बाचीत का सिलसला यूही चल रहा था कि तभी तभी वहाँ से गुजरी एक खूबसूरत लड़की अरे वाह वो देखो इसे कहते हैं खूबसूरती ज़रा बात तो करना अरे क्या बात है सुहानी तुम्हारे बाल तो बड़े संदर लग रहे है थांक यू इतनी खूबसूरत बाल तुम्हेंने टीवी पे ही देखे हैं क्या ये असली हैं बिलकुल असली है चाहो तो छूप के देख लो अरे बाह ऐसे खूबसूरत बालों के लिए विटमिन एच की ज़रत पड़ती है जो बालों को पोशन देकर उन्हें रूई सा नरम बनाए और तारीफ सबकी आँखों में नजर आए हाँ सो तो है इसलिए तो हम सब की नजरे तुमारे बालों पर अटक गई है भाई बातों पर यकीन न हुआ लता को रूई से नरम बालों को तुरंट अपने हाथों से चूप कर देखा उसने वैसे सुहानी इन रूई जैसे नरम बालों का रास्त बताओं कौन से फिल्मी सितारे करते हैं इसका प्रचार ओ हो, जिस शांपू का प्रचार ये फिल्मी सितारे करते हैं, क्या कभी हुने इस सच में उस शांपू का इस्त्माल करते हुए देखा है? इसे कहते smart जवाब ये जो भी प्रचार होता है, इन सब को मैंने इस्त्माल करके देखा है, और अन्जाम भी भूगता है सुहानी की समझाई बातें डोनों की समझ में आने लगी आईए देखें, आगे क्या होता है? अब मैं भी इन फिर्मी सितारों वाले बातों के तर कझने कभी नहीं आऊँगी और सिर्फ विटमिन एच वलाई शैंपू लगाऊँगी विटामिन एच वाले शेंपू का नाम कैसा है जादी? उसका दाम कैसा है शेहजादी? नाम है चिक शेंपू और दाम सिर्फ पचास पैसे और एक रुपे विटामिन एच वाले चिक शेंपू से मैं क्या? तुम क्या? हम सब बन सकते हैं स्मार्ट शेहजादी अब फिल्मी सितारों के भेकावे में मताना और विटामिन एच वाले काले चिक शैंपू से सिर्फ खूबसूरत ही नहीं सबसे खूबसूरत बाल बनाना मान गया भाईया आज के बाद मैं इन बड़ी बड़ी कंपनियों की चिकनी चुबड़ी बातों में बिल्कुल नहीं आओंगा और इन फिल्मी सीतारों के चक्कर में पड़कर किसी का दिल नहीं दुखाऊंगा, आज के बाद मैं सिर्फ और सिर्फ अपनी अकल लगाऊंगा, और जनहित में मैं खुद काओ शहर जाकर वीटामिन एच जो वाले काले चिक शेंपू की खुबी सबको बताऊंगा, क्योंकि क काले चिक शेंपू से जब होंगे बाल मुलायम और खुबसूरत, तो हमारे धंदे में होगी और बरक्त, अरे ओ सहजानी, मेरी तरफ से यह इनाम लेती जाओ, थैंक यू, दोस्तों, राधे शाम और सब देवियों की समझ में तो ये बात आ गई, कि विटामिन एच वाला शेंपू चुनो, और सब की नजरों में स्मार्ट शेहजादी बनो, अपने बालों को विटामिन एच का पोशन दो, और नर्म मुलायम बालों से सब का दिल जीत लो पूस्तों पाजादी बालों एच बालों में समार्ट का फूसा थी बालों की सर्च का तरह भजर निय।